दीपा वली की रात्री या अमवश्या शाधकों के लिए एक विशेश महत्तुपूर्ण रखती है इस दिन सभी शाधक अपने शाधनाओं को जागरत करते हैं खास तौर पर तंत्रमंत्र क्रिया करने वाले लोग तो यह विशेश कैसे रहती हैं? इसलिए विशेश रहती है कि यह त्रिगुनात्मक स्रिष्टी है शतोगुणी, रजोगुणी, तमोगुणी और इनमें तीन रात्रियां मानी गई काल रात्र, महा रात्र, मोह रात्र, स्तथे वोचा जिसमें काल रात्री ही रीपावली है निशीत काल हमारे गायत्री पुरस्चरण और गायत्री उपासना में गायत्री उपनिशद में उसके बारे में बताया गया है कि निशीत काल किसे कहते हैं मद्धरात्री के असपास के समय को निशीत काल कहा जाता है जिस समय काली रात्री का प्रादुर भाव दीपावली की दिन होता है इसलिए काल रात्री का मतलब होता है काल माने शमय और अत्री माने यहां रा माने तेज जो तेज है यहां पर काल समय का वो वहां पर उश दिन प्रचूर मात्रा में देदिप मान होता है उश रात्री को न इसलिए सादक लोग मंत्र यंत्रों तंत्र की जागरती के लिए हमेशा ही उस समय के इंतिजार निशीत काल का इंतिजार करते मां काल रात्री के प्रादुर्भाव के शमेक और उसी समय सारी जागरतियां होती है और यह सास्तर सम्मत चुकि काल रात्री यह तमोगुणी सतोगुणी में तमोगुणी है और काल रात्री वास्तों में सतोगुणी है लेकिन उनका सुसरूप होता हो काला होने का तमोगुणी दिखाई देता है साधने अं साधन्य स्थाध जो साथिक्षाद्ब haven वह भी कर सकते गाइत्री त्यादिक उपाश्ना करके मा भगवतिक नवाड मंत्र का या औरो या अरें मिया और यह मूल भीज मंत्र हैं इन भीज मंत्रों में से किसी का वी एक को इतने वारोजब करके हवन कर दें क्योंकि उस दिन विशेस मानता प्रकास से परिपूर होती है तो यह मंत्र जितने भी बार पढ़े जाएंगे वो सहस्र गुना होंगे एक बार का मतलब शौगुना यदि ए अक जप का फ़ल प्रैप्त होगा और उस रातिम निशीत काल में और उसका दसान सहुंदस बार करने पर हजार आउती का फ़ल हो इसलिए सिद्ध हो और इससे उसके अंड का वो उर्जा उसकी रच्छा करेगी और अन्रे की विरच्छा कर पाने में सवर्थ होगी